हलो फ्रेंड्स फ्यामिलीज किचिन में आपका स्वागत है आज रक्षा बंदन है तो कुछ मिठा तो होना ही चाहिए तो मैं आज बनाऊंगी फिर्नी जो बहुती स्वाधिश्ट और बहुती अच्छे होते हैं अब मैं आप लोगों को फिर्नी बना के दिखाऊंगी तो आए मैं शुरू करती हो फिर्नी बनाना तो मैंने फिर्नी बनाने के लिए चाय कप के देर कब बासमती राइज लिया और इसको अच्छे से धोके मैंने कटोरी में रग दिया और मैंने पाच इलाइची निया, कुछ केसर की धागा लिया, कुछ काजु लिया, कुछ बादम लिया, जो मैं बाद में इसको बारिक-बारिक काट लोगी और मैंने इधर दूद उबालने रख दिया, तीन किलो दूद है, फुल क्रीम और तीन किलो दूद को मैं गारा करके धाय लिटर कर लूँगी, आब मैं चावल को एक मिक्सी की जार में लेके इसको दर-दरा पीस लूँगी, तो मैंने चावल को देखे, दर-दरा मोटे-मोटे परसे मैंने पीस लिया, इस तरह के सापको पीसना है, ज्यादा बारिक नहीं करना, जैसे चावल के तोरह छोटे-चोटे टूकरे बनी रहे, इस तरह के सापको पीस लेना है, इस तरह के से मैंने पीसा, देखे, अब मैं इसमे थोडा नॉर्मल दूद देके इसको भिग़ो दूँगी, कटरी दूद से मैं इसको भिगो के एधर अब भिगने दूतियों चाल को और इस तरफ मेरा दूद भी उबाल गया अब मैं इसको ग्यास कम करके थोड़ा दूद को गारा कर लूँगी ग्यास को मैंने स्लो कर दिया, दस मिनिट तक मैं इसको दूद को गारा करूँगी तो दूद उबालते हुए पाच मिनिट हो गया, अब मैंने जो पाच एलाइची लिया था उसको मैंने पूट लिया, पूटका भी इसमें दूद में डाल दूँगी और डालूँगी जो केसर की धागा है यो अब केसर की धागा भी में डाल दूँगी इसमें अब अच्छे से मिला लेती हूं तो मैं और पाच मिनिट दूद को अबालोंगी तो फिर्णी का दूद बहुत गारा हो गया आप और केसर पी मैंने डाल दें इस वेश देखिए दूद का कलर कितना अच्छे साया है अब मैं इसमें जो भीगा हुआ चावल पीश के मने रखा और लूँगी तो गैस मैंने तेज कर दिया अब मैं पीशा हुआ चावल को दूद में भीगा था यह तो मैं इसको चम्मस के सार तुरह तुरह करके डालूँगी एक बार में नहीं डालोंगी, एक बार में डालने से उसमें गुटली आजाएगी, लम्स आजाएगा इसमें, थोरा थोरा करके चलाओंगी, तो इस तरह के समय सारे भिगा हुआ चावल डालोंगी, तो मैंने सारा चावल डाल दिया, अब मैं इसको पकाऊंगी, इसको चलाना है, चावल डालने के बाद आपको रुकना नहीं है, नहीं तो ये नीचे से लग जाएगा और इसमें गुटली आ जाएगे, देखिए, चावल डालने के बाद भी गारा होना शुरू हो गया, अब मैं इसमें गारा होने तक पकाऊंगी, जब तक चावल जो मैंने डाला, जो चावल के टूकरे अच्छे से नरम और पकना जाए, तब तक इसको पकाऊंगी मैं, अब इसको अच्छे से देखिए, बहुत काफी गारा हो गया मेरा चावल, और चावल अधा पक भी चुका है, देखिए, कितने मोटे-मोटे दाने हो रहा है, इस तरह कैसे दाना हो चाहिए, फिर्णी में, इस तरह कैसे आपको चावल पिसना है कि दाना-दाना रहे, आप जादा बारिक पीस होगे तो दोद में डालते हैं, दोद गारा हो जाएगा, और जो फिर्णी में स्वाध है, मोँ में थोड़ा सा चावल का टुकरे आना चे ओ नहीं आएंगे, तो आपका फिर्णी अच्छे से स्वाध भी नहीं लगेगा, तो आपको इस तरह को से चाव हो गया है, देखिए चावल और थोड़ा सा पकना है, तो अब थोड़ा सा अंदर और थोड़ा सा टाइट है, देख सकते आप अब थोड़ा सा और होना है, और दो-तिन मिनीट और पकाऊंगी, तो दो-तिन मिनीट और पका लिया है मैंने, आप मैं इसमें डालूंगी जो ए आप मैं अच्छे से मिला लोंगी चीनी आभी दूंगी चीनी देने के बाद थोरा सा यह और पतला हो जाएगा पानी चोरेगा चीनी तो और पास साथ नीट इसको तेज आच्पे करके चलाते हुए उसको पकाऊँगी चीनी को गलाना है और चीनी देने के बाद देखे थोरा सा इसमें पानी चोरा तो थोरा सा पतला हो गया तो इसको तेज आच्पे करके आपको थोरा गारा करना है तो मैं पका के गारा कर लेती हूँ तो काफी गारा हो गया और थोरा सा गारा करना आपको अब मैं डाल दूंगे इसमें एक चुटकी नमक नमक डालने से मिठा का बैलेंस अच्छा हो जाएगा और फिरनी में आपका टेस्ट भी और अच्छा हो जाएगे अलका सा नमक डालने से मिठा का बैलेंस अच्छा हो जाता है और फिर्णी का टेस्ट और बढ़ जाएगा तो मैंने और थोरा सा पास मिट इसको तेज आज़ पकाऊंगी गारा करूंगी ऐसे चाओल तो पक गया इसको लेकिन थोरा सा गारा करूंगी इस पर तो फिर्णी मेरा बिल्कुल रेडी हो चुका है आप मैं इसमें डालूंगी एक चमच घी एक चमच घी डालूंगे इसमें अब मिला दूंगी मैं इसको देखें कितना अच्छे से बन गया और कितना आसाने से घर में बन गया है फिर नहीं बहुत पर्फेक्ट हो गया है इससे ज़्यादा गारा नहीं करना आपको क्यों ठंडा होने के बाद और गारा हो जाएंगे आप मैं इसमें डाल दूंगी आप मैं इसमें डालूंगी एक चमच केवरा वाटर अब मैं इसमें अच्छे से मिला दूंगी कितने अच्छे एक भी लम्स ने आया मैंने जिस तरह का से बताया आप लोगों को इस तरह से बनाओगी तो मिलकुल पारफेक्ट फिर्णी बनके तयार हो जाएंगे और बहुत ही मज़ेदार स्वादिष्ट फिर्णी मेरा बनके तयार है तो मैं इसको आप डिश आउट करूंगी तो मैंने फिर्णी इसमें मतलब डालूंगी और इसमें डालके मैं फिर्ण में रख दूंगी इसमें मैं साप करूंगी तो मैं इसमें सारे भर दूंगे फिर्णी से सारे मैं भर लेती हूँ अब मैं इसको उपर से कटी हुई बादाम डालोंगी डेकोरेशन के लिए आप चाहे पेस्टा भी डाल सकतो मेरे पेस्टा है नहीं मैं बादाम और काजू डालोंगी आपको थोरा से डाल के थोरा से हलका से दबा देना है देखिया तो मैंने डेकोरेशन कर दिया तो फिरन्स फिरनी मेरा टेस्टी स्वादिस्ट फिरनी बनके मेरा तयार है तो कैसा लगा आप लोगों को मेरे बनाय हुए फिरनी की रेसिपी तो जोरूर कॉमेंट बॉक्स से कॉमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज सस्क्राइब कीजिए मेरे आज की वीडियो देखने के लिए थैंक यू बाबाई